मसी में मेरे प्रिया जनूम फिर एक बाद शियर्शु मसी के नाम से मैं आपका स्वाधत करता हूँ मैं विवेक रहे हूँ और इस अपता हम रोमियो छे अध्याय को समझ रहे हैं कर हमने दो आयातों को देखा था आज हम तीन से पांच को देखेंगे वापस एब माफ़ी मांगना चाहूँगा मेरी आवाज हो सकता है थोरी सी मींड़क जैसी लग रही हो आपको मेरा गला खराब है और ये पूरा हफ़ता आपको थोरा सा सहरा पड़ेगा मेरे गले के वे हमें येश्यू मसी के समान धार्मिक गिनता है परतु हमारे व्यक्तिकत जीवन में पाप की प्रकृति के साथ हमारी एक लड़ाई जारी है और पॉलोस इस लड़ाई को लड़ने का जिसे धर्म शास्तर की भाशा में पवित्र करन कहते हैं इसके लिए हमें एक नई फो अपस आएगा उसके बाद परन्तु हम आज भी एक विजेता का जीवन जी सकते हैं जो रोज पाप की प्रकृति को पचार रहा है यहां है जो हम आज कर सकते हैं और इसलिए हमें अपने विश्वास के बारे में कुछ सत्यों को जानने की आवशकता है और एक बहुत बड़ सत्यों यहां है कि हम अपने विश्वास के दुवारा येश्व के साथ एक हो गए हैं कल हमने देखा था कि पॉलुस इस अध्याय का शुरू करता है एक प्रश्ण के साथ एक प्रश्ण जो हमारे मन में कई बार आ सकता है अनुग्रह और पाप को लेकर पॉलुस ने पाच अध्याय में कहा था कि जैसे इसी पाप बढ़ा वेसे वेसे परमिश्व का अनुग्रह भी बढ़ता रहा जिसका आर्थ ये है था कि जितना भी पाप क्यों नहों परमिश्व का अनुग्रह उसके लिए काफी है प्र इस बासर जो प्रस्ण दिमाग में आता है कि क्या हम अ तो फिर हम पाप कैसे करते रह सकते हैं पर हम पाप के लिए कैसे मर गए इसके बारे में कल मैंने संक्षेप में थोड़ी सी चर्चा की थी आज और कल इस बारे में हम विस्तार में और बात करेंगे हम इसमें दो दिन इसलिए लगा रहे हैं यह मसी जीवन का एक बहुत ही अधिक महत्वपून सिर्धान्त है इस सिर्धान्त की समझ आपके जीवन में एक अंदुलनकारी परिवर्त ला सकती है तो मैं पढ़कर बताता हूं पॉलस आगे रोमियो 6 तीन से पाच आयातों में क्या लिखता है या क्या तुम नहीं जानते क हम जिन्होंने येशु मसी में बक्तिस्मा लिया है उसकी मृत्यों का ही बक्तिस्मा लिया है सो उसकी मृत्यों में बक्तिस्मा लेने से हम भी उसके साथ ही गार दिये गए थे ताकि जैसे परमपिता की महीमा में शक्ति के दौरा येशु मसी को मरहों में से जिला दिया गय क्योंकि जब हम उसकी मृत्यों में उसके साथ रहें तो उसके जैसे पुनरत्थान में भी उसके साथ रहेंगे अब तीसरी आयात में लिखा है जिन्होंने येश्यू में बब्तिस्मा लिया है अब आप जानते हैं कि जो नए विश्वासी होते हैं वे लोग पानी में डुपकी लगाकर पिता पुत्रों पवित्रा आत्मा के नाम से बप्तिस्मा लेते हैं पर क्या पॉलुस उस बप्तिस्मा की बात यहां कर रहा है नहीं क्योंकि पानी में बप्तिस्मा तो कहीं नहीं लिखा पर लिखा है येशु मसी में बप्तिस्मा येशु मसी में इसलिए थोड़ा सा बप्तिस्मा का अर्थ हमें समझना पड़ेगा होता क्या है बप्तिस्मा ये आप जानते होंगे कि बप्तिस्मा हिंदी शब्द नहीं है औ पर नहीं अंग्रेजी का अंग्रेजी में benpism कहते हैं हिंदी में benpisma दरसल ये युनानी शब्द है beępitzo जिसका अर्थ है डुबाये जाना पर जाकर कैसे तलीन हो जाना इसका प्रेयोग विए प्रेया किसी चीज होता है वहभी शुद हो गया एक उपयोग इस शब्द का होता है जब कपड़े को रंगने में कपड़े को रंगते हैं ना रंग में डुबा कर उसके लिए और फिर कपड़े का रंग भी बिल्कुल वैसा ही हो जाता है जैसा कि रंग का पानी का रंग होता है वैसा ही कपड़ वो उसमें समा गया, वो एक हो गया, इसी आशय का उपियोब करते हुए, हम तीसी आयात का अनुवाद ऐसे भी कर सकते हैं, कि जो येशु मसी में डूब गया, उसकी मृत्यू में ही डूब गया, मतलब उसकी मृत्यू में एक हो गया, मतलब जो मिश्वास के दुबारा येश येश्यू मसी में और येश्यू उन में होता है एक आत्मिक मिलन अब यह बात सूसमाचार की बहुत ही एहम सत्य है जिसे अकसर हम सूसमाचार बताते हैं वक्त नहीं बताया कर बताते हैं कि जब आप विश्वास करते हो तो आप और येश्यू मसी एक हो जाते हो तीसरे आयात की शुरू में देखिए पॉलुस क्या लिखता है क्या तुम नहीं जानते हैं मतलब यह बात पॉलुस के पाठक पहले से जानते थे पॉलुस इस बात को एक विश्वासे के लिए थाधरन ज्यान मान रहा है वे इसे जानते ही होंगे वे उन्हें पस याद दिला रहा है जो व हमारे सारे पाप मानो यिश्यू के हो गए वैसे ही उसकी मौत हमारी मौत हो गई उसका दंड हमारा दंड हो गया मतलब यिश्यू में मैं उसके साथ इस जगत के लिए मर गया मैं अपने पुराने जीवन के लिए इस पाप में जीवन के लिए मर गया इस अध्याय में पॉलोज इस बात को कई बार बहुराता है आगे चटी आयात में वह कहेगा कि हमारा पुराना व्यक्तित्व येश्यू के साथ कुरूस पर चड़ा दिया गया था तो येश्यू का विश्वास का अर्थ है कि हम मसी की मिर्तियों से अपनी पहचान ठापित करते हैं एक नई पहचान अगर सरलता से कहें जब येश्यू हमारे पापों के लिए मरा तब हम पाप के लिए मरते हैं और जिस चीज के लिए हम मर जाते हैं वह हम पर और प्रभूता नहीं कर सकती और हुकूमत नहीं कर सकती इसका तात्पर यह यहा है कि एक विश्वासी होने के नाते हमसे पाप तो होते हैं पर पाप हम पर राज नहीं कर सकता पाप पहले एक बेरहम स्वामी के ज़सा था पर उसका अब हम पर कोई नियंदरन नहीं है और फिर चौती आयात में पॉलुस कहता है हम येशु के साथ गाड दिये गए यह महत्वपून है जरूरी है एक इनसान को गाडा जाना या दफनाए जाना मौत के बाद ही होता है किसी मुर्चित जख्ती को तो गाडा नहीं चाता मतलब येशु में हमारी मौत भी उतनी ही वास्तविक है कितनी येशु की क्रूस पर थी और फिर वह कहता है परंपीता की महीमा मै शक्ति द्वारा येशु को मरे हुँ में से जिला दिया गया था वैसे ही हमें भी एक नया जीवन मिला है जब येशु मर कर वापस जी उठा वह पहले जैसा नहीं था बदल चुका था वैसे हम भी बदल चुके हैं और ये हुआ सर्वशक्तिमान परमिश्वर की शक्ति के दुवारा थे उसकी महीमा मै शक्ति जिसने मिल्तियों की बेडियों को तोड़ कर येशु मसी को मरों में से जिला दिया उसने हमें भी बदल दिया परमिश्व की ताकत पाफ की ताकत से कही ज़्यादा है और उस कहता है वैसे ही हम भी यह हम भी वह बार बार इस अध्याय में उप्योग करता है मतलब हर एक येश्यू मसी के विश्वासी के लिए सचाई है हम सब के जीवन में एक आत्मिक पुनुरुथान हुआ है हम ने हो गए है शारिरिक पुनुरुथान हम सब को लागहाद में होगा पर आत्मिक रूप से पुनुरुथान तो हो चुका है हमारे अंदर का व्यक्ति वो नया है उद्धार का मतलब के वल मुक्ती नहीं है पर उससे कहीं जाना है उद्दार हमारे अतीत से हमें पूर्णत पूरी तरह से छुटकारा दिलाता है हमारे अतीत का हमारे उपर और कोई जोड़ नहीं है हमें और पाप के वश में रहने की जरूरत नहीं है अब जिसके साथ हम मरे हैं जिसके साथ हम जिला दिये गए हैं वहे हमारा स्वामी है, अब हमारे जीवन का लक्ष्य वो अलग है, हमारी मंजिल वो अलग है, इसका मतलब यह नहीं है कि हम प्रलोबन का सामना नहीं करते हैं, अब प्रलोबन में पढ़कर पाप भी कर जाते हैं, पर सचाई यह है कि पाप हमारा स्वामी नहीं है, एक वहे व क्यों ना करें उसकी गिंती गुराई और पाप के साथ ही होती है क्योंकि वैं पाप के राज के नियंतरन में हैं पर एक विश्वासे के लिए सब कुछ नाटक की रूप से बदल चुका है और जब हम पानी में बप्तिस्मा लेते हैं तो हम इसी आत्मिक सचाई को सब के सामने और खुद के लिए सुिकार रहे हैं बस॥। पाच्वी आयात में पौलस वापस दोहराता है क्योंकि जब हम उसकी मृत्यूं में उसके साथ रहें तो उसके जैसे पुनरत्थान में भी उसके साथ रहेंगे। पहले हम आत्मिक रूप से मरे हुए थे, क्योंकि पाप की वजह से मृत्यू के वश मे थे, पर क्योंकि हमें आत्मिक रूप से वापस जिला दिया गया है, येश्यू मसिय के साथ हम नए हो गए है, दूसरा कुरूंतियों 5 शत्रा कहता है, इसलिए यदि कोई मसी में है, तो वह नई स्रिष्टी है, पुरानी बाते बीद गई हैं देखो, तब बाते नहीं हो गई हैं, पर हमें यह भी स्विकारना होगा, कि जब तक हम इस जगत में हैं, हमारी पाप के साथ हर समय एक गुत्थम गुत्था है, एक युद्ध है, और जैसे हर एक युद्ध में होता है, कुछ लड़ाई हम जीकते हैं, कुछ हाड़ते हैं, कुछ शत्रुं जीजाते हैं, प्रलोबन शत्रु का सबसे ताकतवर हतियات, और इसके साथ हमारी कुषटी जिंदगी भर चलती है, पर हमारे पास पुण उर्थान की ताकत है, हम शत्रु को रोक सकते हैं, हम और बेचार नहीं हैं विश्वास करने से पहले हम पाप के खिलाफ लड़ नहीं रहे थे बस हम वहे जा रहे थे एक मरी हुई मचली की तरह पर अब हम युदध में है और यह आत्मिक युद जीवन भड़ चलता है और यह जीवन के लिए जो उसने हमें दिया है प्रभु धन्यवाद जो जीवन तुने हमारे लिए क्रूस पर दिया और वापिस जी उठने से जो नया जीवन हमें दिया अगर उस नय जीवन को जीने में हमने तेरा भरोसा नहीं किया तो अभी करते हैं हमारी मदद कर कि तेरे डूब कर, तेरे में डूब कर तेरे में समा कर, तेरे सत्य के साथ एक रहे कर हम यह जीवन जी पाएं जैसे तेरे साथ हम मरे तेरे साथ ही हम वापिस भी जी उठें वैसे ही तेरे साथ यह जीवन जीए धन्यवाद इस नए जीवन के लिए येश्यू तेरे नाम से आमेन कल हम रूमियो 6-11 आयातों को देखेंगे जिसमें पॉलुस इसी सोच को जाई रखता है तब के लिए इस एहसास में बने रहिए कि येश्यू मसी में आप नए हो गए है पुराना खतम हो गया है तब कुछ नया है परमिश्वर की महिवाद है